हाई एवरीवाण कैसन है हमार चुन्नी मुन्नी गुरीवनिंग अब हम सोचवत है कि मैं क्लासे सोच रही हूं चार घंटे कंटेने सुबाई ले लू क्या कहते हो चलो अच प्लांक इंग्डम करते पर देखते हैं चलो पहले प्लांक इंग्डम करते हैं जैसे हमने सुबा किया था रिप्रोड़क्टिव एल खतम तरहें कि फिर छोटा सा टॉटिक बचा हुए वो कर लेंगे वाट से दाइड अगे न मैं वे उसे को डिलीट कर रे था चुद्नी मुन्नी मस्तवा और फेक्षुष रहना चाहिए वेरी वरी नाइस तो इन तो इन अधी न लाव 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 डन अग्डम सब्सक्राइब नौ से ग्यारा साड़े ग्यारा से साड़े बारा से डेड़ मौब रिशुरू करने क्लास लेना तो एक क्लास में ले लूँगे आपकी बढ़िया रहे का बताओ जाए अधर मैं आपकी क्लास में नौ से ग्यारा और साड़े ग्यारा से डेड़ यह कैसा ताइम है कि शाम को चाहिए इवनिंग पोल करो मौर्निंग मौर्निंग के लिए हाट्स बनाओ इवनिंग के लिए लाइक्स करो देखते हैं मौर्निंग के लिए हाट्स बनाओ इवनिंग के लिए लाइक्स करो मौर्निंग के लिए हाठ इवनिंग के लिए लाइक मौर्निंग के लिए हाठ जल्दी बनाओ जल्दी अब तुम लोग बराबर बिल्कुल बराबर बटे हुए हो चलो देखते हैं चलो देखते हैं। चलो तो एक सुबह एक शाम ऐसे कर लेंगे दाप विल का निवे इसे थीक है ओके हैं एपी को लगी तो पॉल टो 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 चलो आजा तो अप्लांग के लिए बड़ी अमेजिंग अप्रेश लाइज फॉस्ट ताइम देखो वे बहुत अमेजिंग मटीरल बनाए वाइट गुड़ीवनिंग योगेश लेट क्यों आये सुबह कहां थे चलो तो एवरीबडी फड़ा फट से फड़ा फट से आगे बढ़ते हैं और ऐसे करते हैं कि हमारे सारे क्वेस्टन सॉल्वने चाहिए ड़न चलिए तो क्लास को स्टार्ट करते हैं एवरीबडी कम आ अज़ा फट से वन अगाफ आर के अंदर प्लांट किंगनम पूरा हमें खतम करना आज की क्लास में ओकी क्लासिपाइ किया बेस्ट उन्ट इस सिमिलारिटीज और दिफ्रेंस कहिण के बीच में कुछ सिमिलारिटी इस çıktographic उन्की बीच में हमने इंको क्लासिपाइ करना शुरू कर दिया दिस pops Alpha. अटी काई थे में बैस्ट ऊन्ट सिमिलारिटी अंड बेस्ट को classification से शुरू कर देंगे red algae blue algae green algae right उस थाइप की classification यह realize नहीं करेंगे कि basis of classification is very very important from mcq point of view right yogish after chat नहीं कि होगा मुझे आद रहे सबसे पहले what is the basis of classification इस पर mcq बात है मैंने slides को बिल्कुल प्लेट रखा है जो भी चीज मैं मार्क कर रहे हूं आपको exactly पता हो कि यार मैं जो मार्क कर रहे हूं वो important है cool make a heart everyone I want one heart on the screen please quick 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 one beautiful cute little heart what is taxonomy so taxonomy is the system of classification to study the different organisms living on earth biologists ने उनको sort and classify किया based on their similarities and their differences all plants are however included in just one kingdom जिसका नामे प्लांती it is further subdivided into subgroups the classification is plants is based on a few criteria क्या इनके पास एक well differentiated root stem or leaf है जिनके पास नहीं है उनको थैलोफाइटा कहते है उसके बाद ही हमारे herbs bushes shrubs वगरा शुरू होते है जिससे algae है algae के पास well differentiated root stem or leaf नहीं है राइट निर्जरा वाइट वाइट फाइट फाइट पास right algae के पास well differentiated root stem or leaf नहीं है is that clear everyone correct so सबसे पहला basis of classification क्या है क्या है क्या प्लांस के पास जाइलम और फ्लोयम नहीं है देन क्या वो फ्लावर और सीट बना रहे जिसे gymnosperm में उनके पास naked seeds होते हैं उनके पास flowers नहीं होते हैं seeds are naked है या enclosed in fruit है enclosed in fruit syrup और syrup angiosperms के पास है और किसी के पास भी enclosed in fruit नहीं है आयो अंडर्स्टैंडिक फिनारोगैमी क्रिप्टोगैमी इसी को अभी हम डीटेल में पढ़ेंगे अभी तक हमने क्या क्या देखा what is the basis of classification सबसे पहले हमने देखा plant body क्या एक well differentiated plant body है या नहीं है उसके बाद हमने देखा xylem phloem vascular tissue है या नहीं है उसके बाद हमने देखा इनके पूस flower और seed है या नहीं है तो यह तीन हमारे पास basic methods है जिससे हम plants को classify कर सकते हैं इसके इलावा अगर हम देखते हैं कि यार हमने देखा that बहुत ज़ादा बहुत बहुत ज़ादा questions आते है scientists के उपर तो फिर हमने देखा है scientist के उपर जब questions आ रहे हैं तो तो बहुत important है कि at least सारे scientists हम कर लें you agree with me? चलते हैं तो सबसे पहला question आता है Theophrastus पे यह Greek थे आ philosopher, naturalist था plants बगेर के study करता था इनको father of botany कहते ये question कम से कम five to seven times previous year आ चुका है he was a pupil of Aristotle and he was a first person to publish a classification of plants पहला scientist इसने classification of plants दिया वो था Theophrastus guys come on one like on the screen everyone right is that clear इसने बोला herbs होते है shrubs होते है trees होते है जो plants अपनी life cycle एक साल में पूरा करते है उनको annual कहते है जो सालों साल लगाते उनको perennial कहते है जो दो साल में life cycle को खतम करते हैं उनको bineal कहते है is that clear everyone is that clear everyone तो क्लासिफिकेशन सबसे पहले किस ने दी सबसे पहले क्लासिफिकेशन किस ने दी अ क्यूंते है और दी सबसे अupid सबसे ओर सबते है ने ब्यक्तें सबसे टीर dicen बन वेरी लाइस, Theophrastus, and क्या बोला इसके, he was the father of botany, classification of plant, herbs, shrubs, trees on height, annual, perennial, byennial, then carolus lenius, right, मैंने सारे साइटिस एक साथ कर ली है, उसके बाद कौन है, carolus lenius, please, जो चीजे मैं करवा रहे हूं, ध्यान से करिये, इसके अपर गैरंटी, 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 गैरंटी आएगा, right, like, it's a guaranteed thing that question will come on this, please, therefore, pay a lot of attention, lenius was the first person to propose, an orderly system, एक तरीके का, तो orderly system, ये जो आपको इससे पहले herb, shrub, annual, byennial बताए, वो orderly नहीं था, तो orderly system करने वाला carolus lenius था, इन्होंने binomial system of naming plan 1753 में शुरू किया, please remember the date, also number 2 MCQ, is that clear everyone, by का मतलब होता है, to, nomi का मतलब होता है, name, इसने बोला कि हर एक चीज़ के हम दो नाम देंगे, Latin में एक नाम होगा genus का और एक नाम होगा species का, इसलिए इनको कहा जाता है, father of taxonomy, MCQ, binomial MCQ, yes, orderly system MCQ, any doubts, please, इनके छोटे-छोटे notes बना कर अपनी NCRT पे चेप दो, दर, कोई डाउट, कोई डाउट, कोई डाउट, कोई डाउट, no doubts, चले आगे, can we move forward, no doubts, चलो, let's move forward, कुछ भी डाउट अपने, साथ के साथ पूछ लो, Now, plant classification, the first sub-kingdoms consist of plants that are non-vascular and seedless, जिनको crypto-gammy कहते हैं, second होते है, vascular और seed-bearing, जिनको हम finarogammy कहते हैं, right, crypt का मतलब होता है hidden, gammy का मतलब होता है marriage, मतलब इन्होंने अपनी शादी, इन्होंने अपने sexual structures को छुपा कर रखता है, इसलिए हम इनको crypto-gammy कहते हैं, क्योंकि crypt का मतलब होता है hidden, और gammy का मतलब होता है marriage, तो भाया, इन्होंने अपनी जो marriage है, अपने जो sexual structures है, उनको छुपा कर रखा हुआ है, इन में आते है थैलोफाइटा, थैलोफाइटा मतलब थाली की तरह फैल रहे है, ऊपर नहीं जा रहे, algae, bryophyta, right, bryophyta is moss, right, pteridophyta, right, जिसमें आती है आपकी ferns, और थैलोफाइटा में और कौन आता है, fungus, और कौन आता है, आपकी lichens भी तो फैलते हैं, ऊपर थोड़दा उठते, right नजरा, and finarogammy में आते हैं, gymnosperm, angiosperm, angiosperm में फ्लावर होता है, तो obviously इसमें प्रूट बनता है, तो सीड के बाहर प्रूट नाम की कबरिं होती है, ये जो है, इसके सीड क्या, इसका सीड जो है, वो नेकिड होता है, and angiosperm में मोलो को डाइटा, ये classification अभी हम डीटेल में करेंग right, it's very clearly visible, done, दिख रहा है, बहुत clearly दिखाई दे रहा है, lightness, कम करो, देखो, कितना अच्छे तो दिखाई दे रहा है, guys, you can't see, or what? अब ठीक है, बैटा, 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 येस, अब ठीक है, अगे, चलिये, हैना, विजर अलोटी, clear मेरी तरस नहीं, तो kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, अगर मैं rose की बात करो, तो इसकी species है, rose, gallica, mossos, right, is it clear, done, genus, rosa, family होती है, rose, order है, rosales, class है, angiosperms, phylum है, क्योंकि इस में xylem flow है, होता है, trachyophyte of kingdom, plant D, right, ये में आपको classification में भी करवा चुकी है, you already know this, this is very very simple, ये तो KP, King Philip, Kaim, over for good soup, ये सब को पता है, right, अब एक-एक करके, इसके classification और इसके बाद दीपेश, so plant kingdom में, over 2,75,000 species are there, all plants are included in one kingdom, सिर्फ एक kingdom है, उसका नाम है kingdom plant D, इसको फिर हमने छोटे, और छोटे smaller divisions, based on several characters, क्या वो xylem flowem के थूरू circulate कर सकते हैं, fluid, क्या वो spores के साथ, या seeds के साथ reproduce करते हैं, उनका size कितना होता है, उनकी length कितनी होती है, इसके हिसाब से हमने इनको बोला है, क्या वो seed बनाते हैं, या seed महीं बनाते हैं, क्या उनके अंदर xylem flowem है, या xylem flowem नहीं है, तो यह हमारे अलग-अलग तरीके हैं, उनको cover करने के, is that clear everyone, गाइस मैं सच में सोच रहू हूँ, evening you guys are not coming, morning I have more crowd, so I'm sorry, I'm gonna take morning classes only, अगर तुम लोग कोज मैं इतनी महनत कर रही हूँ, तो फिर मैं morning classes ही करूँगी, morning 9 to 11, 8 class होगी, आदे हंटे की break होगी, 11.30 to 1.30, दूसरी class होगी, I'm not going to do evening class, right, because obviously इतनी जादा महनत कर रही हूँ मैं, तो इसका कोई फाइदा नहीं होगा, एक दू बच्चों के चक्कर में, आप लोग recording देखे, कुछ भी करी, I'm going to be taking morning class, Yes? Right? Morning आपकी 9 to 11 एक लास होगी, पोल में तर्डूंगी, और आपकी एक लास शाम को होगी, एक लास सुबह होगी, खतम कहानी, बार-बार मैं नहीं कह सकती है, इतनी महनत करो, और फिर, इतने slides बनाओ, इतनी जादा महनत करो, और तुम लोग आओ, ना आओ, तो यह मैं तो नहीं कलपा होगी, ऐसे, Right? So, प्लांस को उनने कौनसी classes में दिवाइट किया, एक को हमने बोला, जो प्लार्स प्रड्यूस करते हैं, फिर हमने बोला, जिम्नो स्पर्म, एंजिस्पर्म को फिर हमने किसमें डिवाइट किया, डाइ कॉटलिडिन, जिनके अंदर ऐसे, आपका सीड के 2 कॉटलिडन बनते हैं, और जहां 1 कॉटलिडन होता है, मोनोकॉट की तरह, येस एडरीबडी, उसको हम कहते हैं, मोनोकॉट, वाइट एडरीबडी, नाउ, ये तो आइटिंग इसको कराने के जुरूद नहीं है, कि करा दूँ, ये आपको बता है न सब कुछ, ये कराने के जुरूद है, सब्सक्राइब करवाद के जुरूद के जुरूद का आपको इंट्रोड़क्शन भी दे दूँगी, सारा प्लांट की जुरूद का राइट मोनोकॉट सब क्लास में डिवाइट एडर क्या होता है, ग्रूप ऑफ रिलेटेड प्लांट फैमिलीज को हम ओडर में डाल देते हैं, को इक रिविशन करवाद हो, रिलेटेड जो फैमिलीज रिलेटेड होती है, उनको एक ओडर में डाल देते हैं, उनमें या तो लीव एक जैसे होंगे, या रिप्रोड़क्टिव स्ट्रक्चर देड जैसे होंगे, तो जितना भी ओडर है, अगर आप कभी भी एक्जाम में कन्फ्यूज हो रहे हैं, एक हैक देते हूँ, कोई भी ओडर है, वो एल्स में होगा, पॉली मोनी एल्स, जितना भी ओडर है, वो आपका एल्स के ऊपर खतम होगा, तो आप quickly आपको बता चल जाएगा, यह ओडर है, इस देट्लियर, फिर आती है आपकी फैमिली, फैमिली आपकी जैसे रोजेसी, तो फैमिली आपकी एसी में एंड होगी, याद रखना, ओर्डर किसमें एंड होगा, एल्स में, फैमिली, इच ओर्डर जवाइड इंटो फैमिली, राइट एट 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 होते हैं, इस सिबलार पो, लैक रोज फैमिली, रोजेसी, तो रोजेसी में कौन आता है, प्लम, एपल, इस इनके सिमिलार फ्ला स्ट्रॉक्चर स्ट्रॉबरी, तो एसी, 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 एल्स होगा, तो ओर्डर, एसी होगा, तो वो फैमिली कहलाएगा, अब जीनस तो आपको बता ही है, और यह याद रखने वाली चीज़ें आपको बता ही है, एक जीनस हमेशा हम कापिटल लेटर से करते हैं, राइट, इस देट लिए जिनका भी जैनरिक नेम सेम है, इस यह वह एक जीनस को बिलॉंग करेंगे, जितना उपर जाते जारहे है, उतना चोटा होता जारहे है, राइट जैसे 2,35,000 स्पीशीज है क्लास तो यह नो यह एंजियो स्पर्म है उसके बाद हम आगे 18,000 स्पीशीज और एक और है उसके बाद और छोटा हो जाएगा और के बाद अगर मैं क्लास फैमली के बाद करूं सिर्फ 3500 स्पीशीज है और जीनस में सिर्फ 500 स्पीशीज है राइट सब कुछ याद रखने की जरूती है जो आपकी एंसियाटी में आपको सिर्फ उतना ही याद रखना है ना सबसे जादा common characters होते हैं एक स्पीशीज में freely interbreed करती है आपकी एक स्पीशीज इस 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 हाइस लेवल दाट डिफाइन एंडिविजुल प्लांट राइट सबसे उंचा लेवल जो एक इंडिविजुल प्लांट पो डिफाइन करता है वो होता का स्पीशीज is that clear everybody genus and species एक ही प्लांट का सेम होगा corcus alba हो गया white oak acer rubrum हो गया red maple rubrum का मतलब है red alba का मतलब Latin में white है और यह हमेशा एक ऐसा adjective होता है magnifera indica magnifera indica क्योंकि वो इंडिया में पाया जाता है right everybody is that clear जिसे indigo का प्लांट होता है जो इंडिगो कलर देता है उसमें indigo word यूज किया जाता है so हमेशा एक कोई ना कोई adjective होता है जो उसको describe करता है genus name capital से होता है और species name उसके पीछे होता है और वो देखो क्वर्कस का क्यूं capital है genus हमेशा capital से शुरू होता है और species हमेशा short में होता है clear everybody right acer rubrum red maple acer sacrum sugar saccharine sugar होती तो sugar maple acer palmetum Japanese maple यह तीनो acer क्या है एक genus है क्वर्कस पिन ओक क्वर्कस लाइग ओक राइट पाइनस वर्जिन पाइन टैक्सस कैंडेन यू तो आपको यह पता है kingdom इसकी प्लांटे होती है पाइलम क्या है कौन प्लांट मक्काई जी में स्पर्मैटोफाइटा क्लास एंजिस पर्मोनोकॉर्ट है फैमली ग्रामी ने राइट यह ग्रास फैमली का है जीनस जी एंड स्पीशीज हो गई अब आते हैं आपके में प्लांट किंडम पे इसका कि अब इस प्लांट किंडम प्र आते हैं अब इस गिवन इनके क्रवाइटा क्रवाइट इंड जी गुडू इवनिंग तो है आप बहुत लेट हो जैसे अब मैं यह कराओगी, यह सारा आपके NCRT के questions हैं, यह सब आपके NCRT के questions हैं, What is a kingdom called for plants, classified plants, seed, seed है या नहीं है, spermatophyta, two types of classes, यह सब NCRT के questions यह तुम लोग आंसर कर लो कि मुझे पता है, तो अब हम शुरू करते kingdom plants, right, इसकी characteristics से शुरू करेंगा, फिर आगे बढ़ेंगे, अब चली आई, now, plants की सबसे important जो characteristics हैं, जिस पे हर साल question आता है, वो 4-5 characteristics पे question आता है, सबसे important चीज़े, autotrophic होते हैं, photosynthetic हैं, इनके पास chlorophyll होता है, तो chlorophyll containing होता है, plants move नहीं करते हैं, right, non-motile होते हैं, क्योंकि roots इनको anchor कर लेती हैं, multicellular होते हैं, और इनके पास ये eukaryotic होता है, इनके cell के पास nucleus होता है, इनके पास cell wall होता है, जो cellulose का बना होता है, hemicellulose का बना होता है, यह basic चीज़ें जो आपको पता होनी चीज़ें, basic चीज़ें के बिने chapter को शुरू करने का कोई मज़़नी है, right, ecological pyramid का base होते हैं, इसलिए इनको producers कहा जाता है, right, पता है न, producers यही होते है, right, यह एक जगा पे fix से stem cutting से, right, leaves से, sexual reproduction करते हैं, seeds बना कर, asexual methods भी करते हैं, plants, right, and alternation of generation करते हैं, seeds के पहले जो sports होते हैं, जो gamete होते हैं, और जब N और N मिल जाते हैं, तो फिर वो 2N बनते हैं, alternation of generation आपके syllabus से हटा दिया गया है, आपको पता है, right, alternation of generation आपके syllabus से हट चुका है, is that clear, oh, oh, यह तो दिखाई नहीं दे रहा है, fun, cycle, dinko, भी लोगा, कुछ नहीं होते हैं, इसको में change करके आपको कल की class में दिखा दे, right, अब इस पे आते हैं, so plant kingdom multi-cellular है, vast majority are photo autotrophs, मतलब यह sunlight से energy लेते हैं, energy from sun लेते, sun के energy में photo license करते हैं, oxygen को remove कर देते हैं, right, oxygen को मतलब remove in the sense, oxygen ब minerals होते हैं, वो soil से लेते हैं, minerals कहां से लेते हैं, dissolved in water, soil से लेते हैं, right, non-vascular plants जिनके पास xylem, phloem नहीं होता, वो बहुत कम होते हैं, non-vascular plants होते हैं, आपके moss and bryophytes, majority जो है वो आपका vascular plants है, right, इसमे होते हैं, आपका algae and your bryophytes, liver warts, horn warts, mosses and your algae, जादतर plants कौन से होते हैं, vascular plants होते हैं, vascular plants में क्या होता है, xylem और phloem, या तो seedless होगा, या seed bearing होगा, seedless पतलब ये spore बनाएगा, जैसा होता है, ferns, right, vascular है, spore बनाते हैं, seed या तो covered होगा, जैसा angiosperm में होता है, या तो seed naked होगा, जैसा gymnosperm में होता है, कोई doubt, any doubt still near here, राइट अब यह मैंने पते हैं प्लांट इंग्डम की नोट्स कैसे बनाएं गाइस डायरेक्ट mcq आएंगे बस तुम इसको कॉपी करते हैं चलो तुम्हें बोर्ड इग्जाम नहीं देना है डिवोनियन पीरियड एक mcq है स्पोर कॉन नहीं बनाता लाइकोफाइट होस्टेल फर्न कम से कम चार चार बार mcq आ चुका है तो मैंने questions ऐसे बनाए हैं चुट तफ आपके mcq question आते हैं एक एक slide की photo लेते चलो इस slide is not meant for board exam this slide is meant for me 2024 so that you are able to score out of out 360 on 360 type की slides बनाए है are you getting my point everybody please seedless vascular plant पे at least पिछले 10 बार में 5 टाइमस mcq question आया है और यही question आये है seedless vascular plants कौन होते हैं ferns कब आई थी कौन सी एच में आई थी devonian period seedless plants क्या produce करते हैं spores क्या groups है इसके ferns lycophytes equisetum और hot stale इसका नाम equisetum भी है and normal ferns जिसमें आती हैं आपकी maiden hair fur adiantum लिख लो extra adiantum समझ आ गया done seedless vascular plants seed bearing plants जिन में seed होता है seed bearing plants में आते हैं gymnose pump gymnose pump नहीं देंगे नहीं देंगे option में gymnose pump paper pro tap बनाएंगे need 2024 pay attention तुम लोग के लिए फाद रहे हो मेरा exam नहीं है और मुझे दूसरे teacher की तरफ views बढ़ाने की कोई आग नहीं लगी I am also giving exam मैं भी exam hall में जाओंगी हर साल दो चार टीचर कर रहेते हैं डेड़ दो लाख व्यूज ले आते हैं मुझे कोई आग नहीं लगी मैंने नहीं जाना exam hall में सुनो तुम gymnose pump सबसे पहले आया थे psychodesy, ginko biloba, gnates, conifers समझ आया यह चार gymnose pumps है इनमें सीड होते हैं बड़ इनके सीड के बार fruit की covering नहीं होती नेकेड सीज गिंको biloba, psychodesy, psychodesy पर question आता है यह डाइशियस होता है pine moniceus होता है गिंको biloba पर question आता है living fossil है gnates पर question आता है यह आपका zerophytic है desert में पाया जाता है it is a zerophytic gymnosperm यह तीनों आपके previous year question है लिखिए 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 इनको copy करिए right psychodesy, dices, male, female, separate होता है ginko biloba, living fossil है king crab और ginko biloba हर साल आता है एक साल king crab, एक साल ginko biloba एक साल king crab, एक साल ginko biloba glatens and connipers angiosperm बाद में monocort dicod है इनके seeds जो है, वो covered होते है क्योंकि monocort dicod sages क्या बनाते है, flower so the fruit wall is there they are covered by a fruit is that clear? अगर कभी भी एक question पक्का आना है seed bearing plants पे, seedless plants पे मैंने seed bearing और seedless plants आपको करवा दिए classification करवा रही हूं अभी तक कि classification पे किस किस type का question आता है classification पे question आएंगे सबसे पेला question आएगा, भाहिया बताएंगे seedless vascular plants ABCD option होगा, वहाँ से 4 उठाएंगे यहाँ से whisk fern उठाएंगे, confuse नहीं हो ना whisk fern seedless है कब आए थे, devonian period में आए थे spore produce करते है, seed नहीं produce करते है clear? और यह सब क्या है, अगर इनमें से कोई भी example आपको आए, यह सारे के सारे seed bearing है, seed bearing सिरफ दो टाइब्स के हैं, या तो gymnosperm में seed होगा, या angiosperm, gymnosperm के seed के बाहर cover नहीं होगा, angiosperm के seed के बाहर cover होगा, is that clear? is that clear? अब यहाँ से मैं क्या बताना चारी हो, बताओ 8 out of 10 times question आए, बताओ, तुम बताओ, क्या बताना चारी मैं, इस diagram से, क्यो मैंने this diagram डाला है, 8 out of 10 times question है, 8 out of 10 years MCQ question है, बताओ, very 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 important thing इस diagram के थो सम्झाना चारी हो, क्या सम्झाना चारी हो, इनरजरा बताओ, come on, you can do this, tell me, what is it that I want to explain through this, come on guys, come on, चितना एवल्यूशन जादा होगा, मतलब गेंजियो, मतलब जिम्नो, एवल्यूशन जादा है, जादा, कम नहीं है, जादा है, चितना एवल्यूशन जादा होगा, उतना स्पोरोफाइट, वेल्डेवलप्ट होगा, स्पोरोफाइट होता है, आपका 2N, प्लांट की बॉड़ी, समझाया, ये क्या है, ये है अल्गी नीचे, ये है ब्रायोफाइट, ये प्रोथाइलस हार्ट शेप्ट, जितना एवल्यूशन कम होगा, कम एरो देखो, अभी तक एवल्यूशन नहीं किया, इसके बाद आएगा जिबनों इंजियो, उतना इंक्रीज होगा, समझ आया? I will teach everything creative Indians जब मैं morphology में जाओंगी Plant Kingdom में Malwesi क्यों पढ़ाओंगी मैं Any doubts? evolution बढ़ रहा है अगर आपका evolution बढ़ रहा है अगर आपका evolution तो क्या बढ़ रहा है? sporophyte बढ़ रहा है कि gametophyte बढ़ रहा है? जैसे जैसे आपका evolution बढ़ रहा है क्या बढ़ रहा है? sporophyte बढ़ रहा है कि gametophyte? sporophyte बढ़ रहा है क्या बढ़ रहा है? sporophyte जैसे जैसे यह देखो यह क्या है यह पूरा पेड़ क्या है एंजियो स्पार्म का पेड़ क्या है sporophyte sporophyte is equal to 2N अगर evolution बढ़ा तो sporophyte बढ़ गया अगर evolution कम हुआ algae उलगी algae का यह प्रोथालस क्या होता है N यह N होता है 2N नहीं होता है अगर evolution कम हुआ तो sporophyte कम होता है evolution जब लो होता है तो gametophyte जादा होता है Is that clear? Is that clear? Any doubts? Ask me now. Any doubts? No doubts? Very important. कम से कम आज जाए पीवाई क्यों कीजिए कम से कम I am not exaggerating कम से कम साथ आठ बार question आया है Right? बहुत जादा इंपोर्ट है बहुत जादा इंपोर्ट है Done, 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 done चलिए Now, cryptogammy Right? Cryptogammy अब इसके बादे सब कुछ यह कराऊंगी तुम्हाल ही देखो इस सब कुछ कराऊंगी थालोफाइप प्राइप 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 आगी लाइप प्राइप प्राइप इस करा इसे ल में देखो है अबेकitung प्राइप आणगे बहुत मेहनत लगी फोटोस डाल डाल के स्लाइड बनी दिया बड़ी मेहनत लगती यार गाइस तुम लोग समझते नियों मेरी सारा दिन आंके थाज जाती है शामकर तो मिरी आंको में पानी आने नज जाता है इतना अधा आंके टाइव जाती है राइट सब कुछ कर दो गया चलो कर ले किनिश लाइक कर दो पर मैंने यह दिसाइड कर लिया सुभाई दो क्लासे दो गया आपकी बैक तु बैक दो क्लासे दो गी इसमें कोई मुझे डाउट निया भी 9-11 और 11.30 तु 1.30 क्लास खत्थम और 6 आज बलाशम गी मैंने राइन 9-11 अक्लॉक तु 11 अक्लॉक और आपकी 11 अक्लॉक 11.30 क्लॉक खत्थम क्लास यो बेब्स मैं कर रिल मैंने यह करना, 9 to 11, 11.2 वान करते हैं सब किंग्डम क्रिप्ट का मतलब क्या होता है, मैं सौ बार बोलती हूँ, उसे मैं क्रिप्ट कहती हूँ, क्या कहती हूँ, क्या कहती हूँ? क्या कहती हूँ, एक बार आओ, दबा के अपनी पढ़ाई करो, मैं भी शाम को बैठके आपका content बनाओ, material बनाओ, टेस्ट बनाओ, सब करो, ना, जो चीद मुझे दिखाई नहीं दे रहें, मुझे नहीं दिखाई दे रहां, करेक्ट, इसमें उसको क्रिप्ट नाम दिया, मु सीडलेस हैं, स्पोर छुप छुप के बनाते हैं, देर सीडलेस, yes, do not form flowers, इनके पास, देखो, फ्लावर के अंदर, क्या आपको stigma style ovary दिख रहें, फ्लावर के अंदर, क्या आपको pollen दिख रहें, भहिया, यह फ्लावर ही नहीं बनाएंगे, तो आपको क्या, male, female, कुछ भी they do not form flowers, अब फूल ही नहीं रहेगा, तो fruit कहां से बनेगा, ना flower बनाएंगे, ना fruit बनाएंगे, right, crypto hidden है, reproduce तो कर रहे हैं, पर भहिया, हमें पता नहीं चल रहा है, यह hidden affair चला रहे हैं, माबाप को नहीं पता चल रहा, छुप, छुप, okay, जिसन पता चलेगा, उसन दंडे बढ़ेंगे, अभी तक नहीं पता चल रहा है, किसी को पता नहीं चलने दे रहे, right, या इंस्टर, इनके बास vascular system भी नहीं होता, इनकी body differentiated भी नहीं होती, ना root दिखता है, ना stem दिखता है, ना leaf दिखता है, मैंने क्या बोला, थैलो पाइ यह spores बना देते हैं, दिखाई नहीं देते है, spores हमें, seed नहीं बनाते हैं, अब यह दो type के होते हैं, right, यह thallophyta और bryophyta होते हैं, और teradophyta होता है, ferns जो थोड़ा सा उठना शुरू हो गई है, right, थोड़ा सा उठना, teradophyta में आती है ferns, ferns है पहली vascular plants, इनमें छोटे चोटा root बनना शुरू होता है, चोटा-चोटा xylem बनना, phloem बनना शुरू होता है, समझ आ रहे हैं, थोड़ा-थोड़ा xylem, phloem, थोड़ा-थोड़ा root शूट इनके अंदर बनना शुरू होता है, समझ आया कि नहीं आया, चुनी-मुनी, कोई doubt, एक paragraph है, कोई doubt, जो भी highlighted mcq question है, एक-एक चीज जो मैं यहां highlight करके लाई हो, mcq question है, done, ठीक है, every word which is in here, plant kingdom में इसको करनी है, इसके लावा कुछ करने के जरू होता है, so crypto गानी में कौन है, algae, एको थाली की तरह फैल रहा है, fungus, lichen में तो ऐसे ही फैलती है, bryophytes, mosses, and teradophytes, teradophytes में xylem बनना शु इसमें आपको कोई root shoot दिख रही है, कोई बच्चे जो कह सकता है, मुझे root दिख रही है, साहिल marathon का schedule आपको हमारे community page भी दिखेगा, right? कर दो डिखेगा, प्रिखेगा है, होता है, आपको अपको कर दो से हमारे community page भी एफेखेगाई है, क KennOOD करें जो लेहा- крепता है, कैंड हमारा कूंखेगा है, कि वहाई रहतना है, अ सुवर है कि ऐन दो कर दो कर दो दो कर दोंगशे जो कोई दो हाना दो दो किएएड़ काहाग कि दाव प्राइट किसी को रूट दिख रहा है किसी को स्टेम दिख रहा है किसी को यह ऐसे फैलते हैं बाकी प्लांट किसे फैलते हैं ऐसे आपको रूट दिखेगा स्टेम दिखेगा लीव दिखेगा यह ऐसे नहीं प्लते यह ऐसे थाली की तरह इधर और यह ऐसे प्लते हैं एनी डाउट्स येस एनी डाउट्स नो डाउट्स नो लाउट्स प्लांट इसक्ट रोल मैं तरह है व्लाउट्स येह औरोट्र ट्रूट को यह जां प्लांट प्लांट टूट्स ये लैज। कि अच्टिक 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 येज यूएर्फिक ये रहा ओट्रोफिक जिसके पास पिगमेंट है अपना कुछ का खाना बनाएगा राइट ऐन पास जाइलम फ्लोया नहीं है बोडी थैलोइड है, थैलोइड को डिफाइन करोगे ऐसे फैलरी है, ऐसे नहीं जारी, वर्टिकल नहीं जारी, होरिजॉन्टल फैलरी है, इसलिए उसको क्या बोल रहे हैं, थैलोइड, सबसे अगर आपस कभी किसी ने MCQ में पूछा, सबसे प्रिमिटिव प्लांस कौन है, तो आपका आपसर क्या होगा, थैलोइड, सबसे सिंपल प्लांस कौन से आपका होगा, थैलोइड, यह मरीन भी होते है, यह फ्रेश वाटर भी होते है, इनके पास रिजर्फ पूड होता है, स्टार्ट, यह एक MCQ क्वेस्चिन है, यह एक MCQ क्वेस्चिन है, इनके पास embryonic stage नहीं होती, इनके पास koई embryo नहीं बनता, राइट, क्योंकि इनका सीधा जो спore है, वो land करता है, और germinate करता है, और spore क्या बनादे जर्मिनेट करके N प्रो थैलोश बनता है, जो spore होते है, इनके पास koई embryo नहीं बनता, N और N, यह N और N मिलके embryo नहीं बनाता है, जब N हो और आता है तो वो स्पोर जर्मिनेट करके एक हार्ट शेट प्रोथालस बना देता है यह सोर्णों कम्प्लीट खाना होलो फाइप इक कम्प्लीटली किसी चीज़ को इंगल्फ कर लेना इस देट क्लियर और इनके गामेट इंजिया जो गामीट होते हैं वह उनके पास भी जै विग्जैंपल उलो फ्रीक्स , ऑ मिजामपे लिख मिचर्ज़ कर फिये कि सबसे है। सबसे प्रिमिकल सिम्पल ओना मरीन वह रेश्वाटर व्टर राइप फ्रेश वॉहतर है थैलोईड है राइप राय क्लोरोफिल इनके पास हैलो स्टा यह कि इनका रिजर्जर्वां सबसे इंपॉर्टन क्वेश्टन जो कम से कम पान शे बाद आ चुका है Amphipians of the plant kingdom because इनकी reproduction के लिए इनको water की जरूरत पढ़ती है ये land पे उग जाते हैं पर gamete के transfer के लिए पानी की जरूरत पढ़ती है ये भी अपना खाना कुद बनाते हैं autotrophic होते हैं इनमें seed नहीं होता है ये cryptogamous होते हैं cryptogammy का मतलब क्या होता है hidden flower नहीं होता है जो ये आपको दिखाई देरे सबसे important बात कर रही हूँ pin drop silence शाहिए इतनी चीज़े copy करो फ़र सबसे important बात कर रही है सबसे important बात yes एक सिक्ट का ताइम वीज देचिईए गएम और होता है इवका में बात कर दे खेबते हैं झाल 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 याल क्या झाल अब मैं सबसे इंपॉर्टन चीज बताने रगिया, सबसे ज़ादा इंपॉर्टन चीज बताने रगिया। आपको पौधा दिखता है, वो 2N होता है, जो आपको ये पौधा दिख रहा है, ये N है, समझ में आया? जो आपको एंजियो स्पर्म का पौधा दिखता है, प्लाण, दंडी, डुंडी, लकडी, पत्ता, फूर्टन वो 2N होता है, जो आपको यहाँ ये पौधा दिख रहा है, ये N है, ये 2N नहीं है, भाई अगर इस N ने गैमीत बनाना है, थाइक साश्वरिन, इस N ने अगर गैमीत बनाने हैं, तो हो माइट औस से बनाएंगे, ना की मियोसिस से, Is that clear everyone, is that clear everyone, just say yes ma'am, yes? Is that clear? Angiosperms में plant body क्या होगी? Diploid, यहाँ पे plant body क्या होगी? यहाँ पे plant body क्या होगी? Haploid, is that clear? Right, यह बहुत, तो and जो stem लिए के सब कुछ नहीं आभी तक, Root like rhizoid, यह सब कुछ N है हैं, और यह अपने गैमीट बनाते हैं, माइट उस करके, Plant body is haploid, Plant body is not diploid, Is that clear? They are connecting link between algae and teledophyte, एक तरफ algae है, thallophyta पे बीच में bryophyte है, यह देखो, और एक तरफ teledophyte है, ठीक है, यह कहाँ पर होते हैं? यह बी, moils, damp, shaded areas में, hills में, water bodies में, इन में कोई vascular tissue नहीं होता, कोई xylem बाइलम नहीं होता, Right? Is that clear? xylem की जगा इनकी body में होता hydroids, Right? They don't need, ऐसा नहीं है, ताविश, they can't form root and shoot, they don't need, चुझके root or shoot किसको चाहिए, root or shoot उस पौदे को चाहिए, जो ऐसे जा रहे है, उसी को तो root चाहिए, पानी को ऊपर दे सके, यह तो ऐसे जा रहे है, यह तो मिट्टी पे रहते ही है, तो इनको किसी shoot root की ज़्यादा जरूरा हो, इनके पस shoot होता ही नहीं है, यह भी तो उतना develop ही नहीं कि यह shoot shot बनाए, समझाया कि नहीं आया? They have not developed that much, इनके पास कोई vascular tissue नहीं होता, xylem नहीं होता, xylem नी जगे इनके पास hydroids होते हैं, leptoids होते हैं, phloem की जगा, तो यह एक बार, दो बार, आएंसी क्यों में आया हुआ है, इसलिए मैंने डाव दिया है, leptoids किस की जगा होंगे, phloem की जगा, तो खाना कौन ट्रांसपोर्ट करेगा, leptoids, फानी कौन ट्रांसपोर्ट करेगा, hydroids, इनके पास sex organs होते हैं, और वो multicellular होते हैं, unicellular नहीं होते हैं, multicellular होते हैं, male sex organs को क्या कहते हैं, anthridium, male, female sex organs को कहते हैं, artygonium, यह आपको पता होना चाहिए, is that clear? यह male sex organs बनाएगा, N, यह swim करेगा, और यह swim करके, यह female sex organs के पास चला जाएगा, यहाँ भी यह दोनों मिलके क्या बना लेगे, 2N, अब मैं इसको समझाना चाहते हैं, समझो, समझो, इमामी गेमिंग मैंने कर लिया, बिटा तेरा हाई, आजा पढ़ ले, यह आपका, green color का algae, moss है मार्लो, moss, N, तो यह है आपका, female, यह है आपका, male, male से gamit mickle कर आया, swim करता हुआ, पानी के जरूद इसलिए पढ़ती है, female के पास आ रही है, तो यहां क्या बन गया, 2N, और यह N क्या है, यह जो N है पूरा, यह क्या है, यह plant body है, gamitophyte, तो क्या आपको दिख रहा है, कि, यह जो आपका, 2N है, यह पूरा N है, तो यह 2N, जो छोटा सा 2N इदर बना, यह 2N किसक्यों का dependent है, यह जो छोटा सा 2N बना है, यह स्ताबिश, इनके पास rise oise होते है, 2N किसक्यों पर dependent है, बताओ, यह जो छोटा सा 2N बना है, यह 2N किसक्यों पर dependent है, N पर, यह 2N N से ही तो nutrition suck करेगा, यह 2N किसक्यों कर लेगा, meiosis, meiosis करके क्या बना लेता है फिर से, spore, वो spore क्या होता है, N, वो N क्या बना लेगा दुबारा, body, उस body को क्या कहते है, gametophyte, और यह body, में एक जगा N female है, एक जगा N male है, यह दोनों swim करके मिलके फिर क्या बना लेंगे, 2N, 2N is dependent on N, the sporophyte is dependent on the gametophyte, the gametophyte is the dominant part, gametophyte is the dominant part, gametophyte is the green part, gametophyte is the one जो करता है photosynthesis, it is the main green part जो photosynthesis करेगा, the sporophyte is 2N, it is dependent, because it is not really green, it is dependent on the gametophyte, is that clear, it is just the opposite of angiosperms, is that clear, alteration of generation life cycles, out हो चुकी है, तो मैंने इनको cover नहीं किया है, पहले हम बहुँ चीज़े करेंगे, जो syllabus में अभी तक है, राइट, फिर भी मैंने एक एक लाइन लिखवा दी है, तो ब्राइवफ़ई के होते हैं, जो पहले हैं, और नॉन वैस्कूलर, ना तो इन में लपडी होती है, ना इन में जाइलम फ्लोईम होता है, राइट, gametophyte is a dominant life cycle, gametophyte में ही जो छोटी मोटी stem, leaf, root, shoot, सब root-like part को rhizoid कहते हैं, gametophyte में होता है, ये wet habitat में रहते हैं, क्योंकि पानी की जरूरत होती है, for what male and female to join, क्योंकि जो flagellated sperm हैं, मैंने photo दिखाई थी, उनको water भी जरूरत होती है, are you understanding? How is it dominant? अभी तक क्या समझा रहे थी, जब तुम high high कर रहे थे? Right, ये mean plant body कौन है, जो photosynthesis करेगी, जो green है, वो gametophyte है, समझे? Yes? चलवाओ, एक बार तुमारा समझा रहे थे हो, पचास बार high कर रहे थे, तो ध्यान देना था ना? Right? आईए, ज्यान दीजी अभी, प्लीज, everybody, Right? कहां से शुरू करते हैं? Let us start from here, इसको बान पकल करते हैं, अभी ये body, ये main body, ये देखू, ये है, ये आपको दिख रहे हैं हरे रंका, ये, ये main body है, रूट लाइक ट्राइड दिख रहे हैं, चोटे-चोटे, देखू, ये main plant है, ये हरे रंका, main plant है, ये main plant जो green color का है, दिख रहे है, green color का photosynthesis करेगा, ये main plant एक gametophyte है, मतलब ये main plant क्या है? N, देख या, सब को समझ पे आ गया? बे अटेंशन प्रशान्थ, अब समझा देते हैं दुबारा, नहीं तब, येस, इस main plant में, इस main plant पे, दो sporophyte बन रहे हैं, mature, इनसे spore निकलेंगे, spore, एक male spore निकल सकता है, एक female spore निकल सकता है, right? What is mitosis and meiosis, please go to class 9, प्रशान्थ, मैं नहीं समझा सकते हैं, मेरे अंदर इतनी शम्ता नहीं है, मैं तुमारे doubt clear करूँ, sorry, done? ये meiosis करेंगे, इसे spore निकलेंगे, spore निकल गए इसे, एक spore होता है male, और एक spore होता है female, done? ये देखो, अब ये एक जो spore आता है, इससे, देखो कैसे development शुरू होती है, ये ऐसे ऐसे दिखता है, ये देखो, एक spore ऐसा development करता है, is that clear? एक male gametophyte बनाता है, gametophyte मैंने बोला N है, और एक ने female gametophyte बनाया N, right? ये दोनों एक body में भी हो सकते हैं, जैसे, अगर मुझे आपको ये दुबारा समझाना है, ध्यान से सुनी है, ध्यान से सुनी, बहुत interesting है, right? पेटा, लेक्चर देख ले, प्रशान्त, ये माइटोसिस, मियोसिस की ख्लास नहीं है, ये gametophyte है N, इसके एक तरफ लगाए male, एक तरफ लगाए female, मान लो, ये male ने gametes छोड़ दी है, spore छोड़ दी है, spore, ये spore female के पास पहुंच गया है, ये female का पास N था, ये दोनों मिलके 2N बन गया है, right? ये देखो कैसे जा रहे हैं ये, ये देखो ये male spore गये, ये female के अंदर गये, ये जो sporophyte है, ये 2N, ये किसके उपर लगा हुआ है, वो जो वहाँ 2N बन रहा है, वो किसके उपर लगा है, ये किसके उपर लगा है, किसके उपर लगा है, ये 2N किसके उपर है, ये N के उपर है, ये N से पावर ले रहा है, is that clear everyone, यह एन के उपर लगाए एन से एनर्जी ले रहा है तो यह 2N जो है यह नॉन ग्रीन है फोटो सिंथेसिस नहीं कर सकता बस इसका काम होता है स्पोर बनाना इसने स्पोर बनाए वो 2N बन गया राइट 2N ने मियोसिस किया मियोसिस करके N बनाया यह N बन गया गयमेटोफाइट इस N गयमेटोफाइट में ग्रो किया आपको दिख रहा है देखो कैसे ग्रो कर रहा है प्रोथालस बनता है यह हार्ट शेप्ट होता है हमेशा प्रोथालस आपको दिखाई दे रहा है इस शेप का होता है देखो कैसे इस इसके उपर पूर बनेबने बनते हैं अपर कैसे इस एंगे और को किृत किसे 3-4 बार बता एं किसे teaching teacher वर बता चुकिए माइट उससे से बनेंगे कैसे बनेंगे प्रोटो नीवा ओब इस मेने हार्ट इपरो तैलर प्रोटो नीमा नहीं बोला है इसको प्रोटो नीमा इसको प्रोटो नीमा के बाद रहा है एप्रोटोनीमा हार्ड शेप नहीं होता है प्रोथालस हार्ड शेप होता है करेक्ट और सेल्फ प्लीज निलजरा गलते मत कर क्या ना ही जाम में वाइट और वाइट बनेगा देखो और पॉरफाइट इस्टेल अटाश्ट फिर स्पोरफाइट क्या बनाएगा तुम बन गि फिर प्रोथालस बनेगा फिर एन और एन स्पोर बनाएंगे यह एन और एन स्पोर कैसे बने माइट ऑसिस से फिर एन और एन स्पोरफाइट किस पर डिपेंडेंट होगा गामिटोफाइट पे फिर यह क्या करेगा स्पोरफाइट क्या करेगा मियासिस पोरफाइट क्या कर yes श्मस इनका जो आपको दिख रहा है इस उपर दिख रहा है यह हरा हरा पातीय सब क्या है पांडा यह सब ग्यामी तो फाइट है और इनके जड़े जो इनको मिट्टी से लगा करक्ती है ओ जड़े क्या कहलाती है राइज ओड़ी है राइज रूटलैक राइज कोई डाउट इनका जो लीफी शूट है यह लीफी शूट क्या है ग्रीन लीफी शूट क्या है photosynthetic part क्या है photosynthetic part क्या है gametophyte photosynthesis कौन करता है इस एक्रियर कि अगर कि क्या है यह क्या है यह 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 हार्ट शेप्रोंफाइलस यह प्रोटुनीमा उस पोर से बनते है जर्मिने थोकर यह क्या है यह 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 क्या है यह क्या है sporophyte is dependent on कोई डाउट spiral leaf होते है is that clear और कैसे बनते है germination from sport is that clear यह क्या है यह क्या है क्या है यह काई लाग यह क्या है यह है झाल ज्याट सबस्क्कन ड्रेपैं बनी अजया यह यह व यह झाल ठीक है? चले? तो इनिशल यह दिख एक से स्पाइरल ऐसे एक दर एक दर एक दर एक दर एक दर एक से स्पाइरल बनते रहते हैं? तो यह स्पोर है प्रोटोनीमा से क्या बनता है? हार्ट शेफ्ट प्रोथालस उसी में मेल फीमेल होता है मेल से ग्यामिक मिकल के फीमेल की तरफ जाता है फीमेल की तरफ जाएगा तो यह 2N होगा? 2N will be dependent on N. Yes, 2N will be dependent. प्ला सिंपल है गाईज एक बार समझ में आ गया? it is very very simple. और यह नीचे क्या है अगर कभी पूछ लिया ऐसे लेवलिंग करके? कि यह क्या है बताओ? तो क्या आंसर दोगे? यह क्या है बताओ? तो क्या करोगे? इसको क्या लिखोगे? क्या है यह? राइजोइड, very good Shreya, very very good, right? अंधरीडिय आर्टीगोनिया पता है? अंधरीडिया क्या हता है? अंधरीडिया is the male reproductive system, जहां से male gametes निकलते हैं आर्टीगोनिया is the female reproductive system तो अगर अब कभी यह question आ गया, यह जो हरे हरे पते हैं, यह क्या है? स्पागनम को हम पीट मॉस भी कहते हैं, स्पागनम पैकिंग में काम आती है, स्पागनम किसमें काम आती है? यह मुइस्च्छ रिटेन करती है प्लांट की पैकंग प्लांट को इसको हम स्पाग्ण मॉस्च्छ को रिटेन करती है यह आपका स्पोर नाम क्या है एक हुआ बताईए येस प्रशांद आप आराम से बैठके लेक्टर देए इधर अपना टाइम देश मत करें गपियाओ मत इधर येस पिट नहीं पिट गलत है श्रेया नो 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 पीट पीट मॉस स्पारिनम इस अलसो रेपर टू आज पीट मॉस कल है वेंटी दस बजे यह देगो स्पोरफ है कि क्या निकल रहा है इस Spore is there यह उपर क्या है sporophyte में लिख हमेशा gametophyte Is there clear हमेशा क्या होता है terminal Right Konyya में लगे होता है And Yes Orenzy and Terry तरी डी आये यार की konyya में है यह दिख रहे है शेप अलग लग होती है यह देखो कि और इंटरीडिया आर्टी गोनिया अब नीचे आपका ग्यामिटाफाइट अब मैं यह नहीं समझा रही है अब आपको पता है क्लियर है है life cycle मैं समझा चुकी हूं गामिटाफाइट हापलॉइट स्टेज होती है मेल फीमल मिलते हैं हापलॉइट स्पोर्ट रिलीज होते हैं यह इस पोरोफाइट किसकी ओपर dependent है बताओ यह sporophyte किस क्यों पर dependent है ग्यामिटोफाइट क्यों पर dependent है अब आजाते वैस्कुलर प्लांट मतलब अब जायलम फ्लोएम बन गया है पर अभी तक सीड नहीं बना है जायलम फ्लोएम तो बन गया है वानार वो भी गया पता भी नहीं चला येस येस नवानश येस वैट जायलम फ्लोएम बन गया है पर सीड नहीं बना है उसको क्या कहते हम सीडलेस वैस्कुलर फ्लांट क्या कहेंग बाद इन भी रेफर तो आज सीडलेस वैस्कुलर प्लांट येस ठीक है चल उनको कहेंगे टेरिदोफाइट फर्न्स आर रेफर तो आज यॉर सीडलेस वैस्कुलर प्लांट सीजी भाव को हमने कर दिया है ब्लॉक कोई तो गेम खेल रहे है येस चले है दाट है ये भगवान लव यू मैम कैसे बच्चे भाई और ये कहां से आते हूं कहां कहां से आते हैं पड़ चला येस हमार आशिक की मेरे जिंदगी में कोई आवशकता नहीं है I'm not feeling down ya I'm tired of speaking for four hours with a cut tongue I don't need any validation मुझो बता है बहुत intelligent हूं बहुत सुदर हूं बहुत amazing हूं I'm not feeling down I'm like I'm tired of speaking so much yeah ithna ithna jobless कोई नहीं है पांड़ा ये प्रशानत अलगी है मैं बढ़ाई है बढ़ा बरत नाट्यें तो मैं करूंगी नहीं yes बिल्कुल पांट आओ प्रशानत अलगी मैं पढ़ाई ये नहीं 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 पढ़ाई आज तो हम रागे लॉपिंग भरत नाट्यें भी करेंगे आजओ चलो अलायक है अच्छे मेरे तुरे हैं हाँ यह सो डिविजिंट एलड़ फाइपा है वेरी वेरी इंपॉर्टन प्वेशिन चार पार यह लाइन आ चुकी है इसको रटता मादो फॉर्स्ट्रू लैंटान देख अम्पीविन और प्लांट इंग नमें किये लाइं कम से कम प्लांट बॉड़ी क्या थी अभी तक प्लांट बॉड़ी क्या थी वंशिता बता अभी तक प्लांट बॉड़ी क्या थी वंशिता बता अभी तक प्लांट बॉड़ी क्या थी बता जल्दी बता वंशिता अभी तक क्या थी प्लांट बॉड़ी पत्ता नहीं करना भाई समझना है प्लांट बॉड़ी क्या थी अभी तक चार बार दस बार बता चुकी हो भी पिछली दस वेरी गुड श्रेया अभी तक क्या थी गैमिटोफाइट थी भगवान यांग डिप्रेंशियेटेट वन डिप्रेंशियेटेट नहीं पूछ रही मै यहां से प्लांट बॉड़ी हो गई इसलिए इसलिये इसमें है इसमें फ्लोयम है समझाया मेन प्लांट बॉड़ी हेस stem है leaf है root है क्या ये ये जो second statement है क्या ये moss में था moss में ये सब नहीं था क्या ये moss में था बताओ was it present in moss आराम आराम से पढ़ा रहे हूं धीरे धीरे से please pay attention please pay attention please is that clear था था नहीं था तोई दाओ क्या हां तक तोई दाओ क्या हां तक wait out चले पर आगे उसकảo में क्या तका है ङा हूं क्या है तोई आराम तक तक क्या हम उन्थाब तक आराम अक क्या हम थाओ क्याओ क्या Guide भाई पांड़ा क्या हो गया तो इसना टेंशन में क्यों माम आप कितने टाइम लाइव आती हो अभी शेक वाले कौन है भाई मैं आती हूँ पच्चिस घंठे लाई मैं कूल हूँ यार गरिवा में कहां से गरम लग रही हूँ मैं तो एंटर्टेंशन और है मुझे बड़ा मज़ा रहे यह आँ अभी शेक वाले मेट अभी शेक वाथे अहे यहां मतला कई नों कितला मज़ा आता मैं चलो आज अपनी बजवातें यह के लों किसे कम टाइब अभी टाइब चलो चलते हैं कि अपना आच एंटर्टेंबेंट लाइफ में आनम वह था आज अपनी वंदर तो अपना बैड़ में जो आते हैं अथाइस हेंटे एक दू हेंटे में थोड़ा Jupiter घूमने जाती हूं फिर दो हेंटे थोड़ा Mars घूमने जाती हूं इसलिक सिर्फ पच्छेश घूंदे आती हूं इसलिक सिर्फ प्लांटे में कल मून पे रही कि इस रोगालों ने मुझे बोला था अचेंडराइब को हेलो गोल के आना अब कर छोड़ा Jupiter कर जाओंगी इसले तीन सार अथाइस घूमने नहीं हो पाया और ना अथाइस हो जात यह ठीक है चलो पड़ो इत्या rejected सबढ़ायो गोला प्लांटे आजे डार ऩवी। समस्या के पाइद लायोगों पआया अगार इसले इसलें आमेजून रेइन फॉरस्ट आसाम इनर्णा तो बड़े बड़े पेडों के नीचे पाया माहिए शेड में पायोई उनके लीजे को h toe compound है भिंगख लिख रहे है एक पता और यह चोटे इस फे पती-पती पती पती-पती-पती पती पती-पती पती-पती यह compound लीवसोते ये सोड़ होें but you're right they possessed compound in a छोटे-छोटे फथे हैं रोसके दो तरह के स्पोर बनाते हैं, बड़ा छोटा, that is referred to as heterospory, और इनकी वज़े से ही आगे चलके, yes everybody, इनकी वज़े से ही आगे चलके, प्रशांत, पांडा से लड़ाई मत करो, प्राही करो, इनकी वज़े से ही आगे चलके, seed habit डेवलप हुई है, आगे चलके, seeds बने हैं, right, so प to it, but now I am thinking we will do two lives in the morning only, is that clear, is that clear, now pay attention everyone, this is a very very important slide, pay attention, any doubts till now? तर चलके, चलके, तर चलके, तर चलके, तर चलके, तर चलके, तुम आपस में लड़ना बंद करोगे, येस, बस पढ़ाई कर लो, येस, पढ़ाई कर, इतना आपस में मत लड़ो, please, आए, so 12,000 species है, tropical world समझाया, जहां पर भी hot and humid climate होता है, ये वही पाए जाते है, येस, ओ, पांडू पढ़ ले, most common sporophyte structure, ये क्या होता है, इनके पास stem है, इनके पास भी rhizome है, पर rhizome होती है, इनकी फिडल हेट, कोई हिमाचल से है, इदर, अगर वो हिमाचल से है ना, तो हम खाते हैं, लसूडे, खाया हैं आपने कभी, फिडल हेड पर्न खाते हैं वहाँ, ये फिडल हेड्स होती हैं, यांग पर्न, और ये, फ्रॉंड से ही आगे चलके, पत्ता बनता है, और lower surface पे लगत stem को क्या कहते हैं, प्लीज बताईए, राइजोम, और इस राइजोम से क्या निकल के आ रहा है, अगर प्रशान तुमने एक बार और चाटिंग करें को तुम्हें ब्लॉग करें, पांडा ये और सो डोंट चाट, राइट, फ्रॉट होता पत्ता, ये बेखो जो पत्ता होता, फ्रांड इसा बेसीकली, फ्रॉट इस बीब, पत्ता, राइट, पोलिपोडिय bueno, पेटीयोल होती है डंडी, ये बीज का ब्लेंड, इस बीज़क Tahiraan, प्त्ते का बेंड, dandy is called video and hop up again that is the leaf blade is that clear everyone we're proud to have a photo hi Ramji see can you see this can you see this beautiful photograph I showed you yes right I told you it's like this that's the front can you see that techno gamer no matter and it's a pitching is a place to do it right here Ron and also right there is four which is for me yes or us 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 or I am at the plural is it is it के अंदर हजारों सपोर है इस एक के अंदर हजारों शोर है इस न सब्सक्राइब क्रोन सब। singular इसके हजारों करोना प्रेज को पिर सो रहे कहते देखो किसे फ्रांड देखरां पीज़गा front यास गीज रुटे कहा से निकल कौन आती है तो कि यह जो गों तो कहा दिख़र दद भी ईम एचिवर इस वह आपको बताति है यह रहाए में आपको बता देहा डिये राइजोंस राइट यह क्यों थे compound leaf होता है yes or no right there's a branches अगरं मैं आपको कर आँगे में आपको लाओंगे मैं आपको कर वाओंगे मैं तुम आपको प्रेंगें भॉर्दीगाए let's come to the life cycle of phone is that clear let me do the life cycles of phone done चले आँगे कोई डाउट आए आए नाओ पे आपको दिखे रहे राई लगी हुई आपको पत्ते की चो back-side होगी इस पत्ते की back-side पे पत्ते के ईपड़ की ऊपर एक जोबड़ा इसको एक प्रलाओ ग्रूप बागर ई jaar छॉरेंड निए विघार है स्पोराइटा हमेशा आपलॉइड होते हैं होते की नहीं होते यहां तक किसी कोई घाउट है तो मुझ से पूछ सकते हैं प्लीज इस is there clear any doubts तो sports जो है वो हमेशा क्या होते हैं mcq haploid होते है sport release होगे तेको फिर से क्या बना रहे sport protonima, फिर sport क्या बना रहे heart-shaped prothalis दिग्या आपको अब यह heart-shaped prothalis right, एक तरफ है और एक तरफ है और इसको छोटे-छोटे राइजवाड बन रहे है अब यह दोनों क्या कर रहे है first time ever दोनों ने क्या किया और यह क्या बन गया two in बन गया two in is that clear अब यह two in क्या है oh panda my darling child my dear child, pay attention no worry, zygote and sporophyte still attached to gamitophyte, यह दो sporophyte बनने लग गया two in और यह नीचे क्या है n पर धीरे धीरे यह n क्या हो गया मर गया और यह sporophyte बड़ा हो गया यह two in अब यह two in का leaf leaf की back side back side पर psoros psoros है diploid is diploid sporus ने किया meiosis meiosis करके बनाया spore spore है haploid एक spore है male female male और female कर गया fertilize fertilize करके बन गया two in zygote से बन गया sporophyte sporophyte अभी तक gamitophyte पे लगा हुआ है sporophyte is a plant body two in it is a main plant body yes two in plant body sporophyte is that clear two in plant body में है leaf leaf की back side पर है psoros psoros है diploid diploid is ने किया meiosis meiosis करके बनाया spore spore है haploid male और female haploid stage egg और sperm मिल गये हो गया fertilization बन गया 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 is that clear yes guys and that's now a small talk for each one of you very very important ये मैने सिखा है I'll tell you now see जब मैं आपकी stage में थी when I was young and when I was a teenager unfortunately in our ecosystem not many people are told about God or about self-confidence or about the power of prayers or about your zone that means see I'll tell you something which is like which is my life's secret I don't know why I'm telling you this but I think it will help you when I was your age whatever anybody said used to influence me a lot if somebody said I'm not pretty I used to think I'm not pretty somebody else said I'm not smart I used to think I'm not smart if somebody else said I'm not intelligent I used to start feeling I'm not intelligent somebody else told me that I'm not you know you know I'm not let's say great looking I used to feel oh yeah yeah I'm not great looking so what I want to tell you through this is now this is very important please pay attention this is very important very important in these studies and everything else because you know we are in a world one second guys okay so we are in a world there is constant validation I'm looking on the outside for validation I'm looking at X person to tell me I'm smart I'm looking at Y person to tell me I'm beautiful I'm looking at Z person to tell me I am too good I'm looking at L person to tell me wow Vani you are phenomenal I'm constantly seeking validation outside when I seek validation from outside I have given the power to somebody else to hold the strings of my mood my mood my feeling good about myself my feeling productive about myself my self confidence my self esteem that power does not lie in me that power lies with somebody else because if somebody tells me I'm good I will feel good if somebody else tells me I'm not good I will feel bad are you getting my point if somebody else tells me oh you are worthless I will start feeling worthless that is how most of the people spend their teenage years seeking validation from outside believing that if somebody else tells us we are good enough we will feel good enough right and nobody if suppose somebody is a little healthy kisne keh diya tum hota ho gaya oh my god we feel sad kisne keh diya tum hot patli hai we feel sad kisne ka hai tum hot lambi hai we feel bad kisne ka hai tum kalia hai right and we always give that power which god has given us to somebody else and I think that is the biggest biggest disrespect and disregard of being human right and that's why I'm working on making the app which is absolutely toxicity free I will talk more about it in the next few days to you but this is this is how even I spent my teenage years exactly like you because nobody came and told me because nobody in the world will tell you see out of the world is made up of bad people it's also made up of good people but the bad always outweighs the good there will be very few people who genuinely apka achha chahe there will be very few people who akka genuinely comment karege the world is resigned in a way to pull you down so there will be people who will constantly pull you down like there are a lot of hate comments which come here every single day I have to block these people there is so much hate on social media but if I start to look at the hate and validify myself from that hate my life is gone I'm gone I'll be like forever depressed sad anxious oh my god us meh mere barame asa kaise keh diya oh my god ye kya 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 diya and I'll tell you one more secret guys hum jitna souchtay hai ki duniya walay humare baare meh souch raha duniya walay aur aapne baare meh souch raha unke paas aur souchnay ke liye bhoot zyada you know hai cheeze they are not thinking about you so two life mantras from me nobody's thinking about you nobody has so much and let them think nobody has the time to think about you number one and number two that power should be within you I have now not given I'm so proud of it so bloody proud of it so bloody proud of it that power to tell me whether I'm good or I'm not good life will be alone bhaad meh gai duniya sari mazal hai kese ki koji mujhe kehde you are not good enough bad anna baja diya uska meinne that power mein toh sunti hi nahin I close my ears with titanium plugs mujhe ek wave bhi enter nahin kerti hai I'm open to criticism I'm open to learning yes I could be wrong I want to be a lifelong learner I want to learn I want to grow mere jitna grow karne ki shamta chayad hi mene kabhi kisi mein dekhya I want to grow I want to learn new things I don't just want to become a youtube teacher I want to learn hundred different things in this world I want to do but I don't want anybody to tell me whether I'm good or not that power is with me I'm not allowing anybody else to impact to you know alter my mood I've spent a lot of my important time trying to seek validation trying to believe that if that person tells I'm good I'm good if this person tells I'm great I'm great no I am who I am I want to improve I'm open to criticism I want to grow but I'm not giving you the power to put me down please learn this stop caring what the world will say because the world will say that is the nature of the world you cannot let them influence you yes you cannot allow that to happen otherwise you will feel sad you will feel upset you will feel incomplete you will not do not allow the world to influence what you think about yourself and trust me it's not easy it takes a lot of time to come to the stage where you tell yourself I am who I am I like myself I love and it should not be over confidence you should be open to criticism you should be open to learning you should be open to growth but you are not allowing anybody to treat you like a foot mat no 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 yes and just do this and see that wave of positivity which will come into your life you will be like wow wow you will be like yaar ita kamali ho gaya yes toh madai aaga what like why was I wasting my time on people why was I wasting my energies on people why was I listening to people I am not going to listen to you anymore I am going to do what I want to do yes done so you life cycle clear gangsters is the life cycle clear promise exactly you don't have to listen to them you don't and that's the reason why I deeply admire Urfi Javed sometimes because you know not that I I appreciate her dressing sense it's not my style personally like you know but I appreciate who she is as a person because she is who she is and she doesn't change for the world which is which is how I think personalities should be right you may agree with her you may disagree with her but at the end of the day you have to appreciate that you know in spite of so much of hate she's doing what she wants to do right I always say this I always say this that you know you need to stop caring for the world because if you keep thinking yeh kya ho ga ho kya kahe ga what are they thinking you will never really be able to grow in life no yes exactly because all the time I feel people are always thinking about others that's not how you live your life yes I think she's very creative I think she's very creative unique and artists see artists have their own world it's a very creative world for artists it's very creative yes it's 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 very artistic absolutely seek self-growth seek learning don't get influenced by what others say right no never seek validation art toh art hai that's how art is M.F. Hussein ki painting kaino ko samaj me nahi aati hai kaino ko aati hai right the black polytheen wala was very nice very very nice like comedy bhi hoti no comedy kaino genres ho hai toh kai loong ka woh comedy samaj me aati kai loong ko kai type ki sad movies pasand kai loong ko nahi haati kai loong ko kai type ki gaane pasand aati kai loong ko nahi haati so artists ki toh genre hai halag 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 but yes hate what we can learn from hate milne ke baad bhi kaisi hate se influence nahi hona kaisi grow karna hai life not get influenced by the hate that you receive and keep growing yes keep evolving bita du isko done 95 minutes ho gaya so on the back side back side ko kya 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 absolutely hurt abaxial isme he laga ho hai singular hai soras right aur he jo sorai ho ta na kai par iski o par pat sa covering ho ta bo ke indusium kiya ka kya kya what do we call that covering it's called as indusium is that clear everyone the thin covering is called indusium and human reproduction कल टेस्ट से पहले कराऊंगी और या लास्ट की तीन स्लाइट से पहले कराऊंगी इस एक्लियर एवरीवाण प्लीज दोंट मिस्टेस्ट गाइस टॉप 30 क्वेश्ट फुल से बस एंस पीवाई क्यू करवा रही हूं कल और इस से पहले कराऊंगे टॉप 30 क्वेश्ट बायोजिकल क्लासिटिकिशन दूब रिप्रदक्शन दो चाप्टर हो चुग है दोरो चाप्टर पड़के आईएगा क्लास 11 की टॉप 30 क्वेश्टिंस आपको करवागी इस एक लियर एवरीवान राइट ड़न दन ठीक है टी पढ़का है इसको तो मिलना इन्हें गार एक टेलीग्राम यहाँ आजओ यहाँ आजoni आजय अगे आपको सारे नोट्स वगेरा यहाँ पकुछ मिलने जोएं करो और लाइफ क्रेश कुर्स है विद्लाइफ डाउट प्लीज प्लीज सुभा दस पजे क्लास शाम को छे बजे क्लास normal time तो प्लीज डोंट मिस्ट एक्राश को गाई इसमें विवेक सर फिजिक्स पढ़ा रहे हैं यार अगर आपने उनसे एक भी दिन फिजिक्स पढ़िये मैं बतारी जिसके फिजिक्स में 10, 20, 15, 20, 30, 40 नमबर आरे हैं आपके 120 नमबर आने लग जाएंगे फिजिक्स में लाइव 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 इसमें आपके 50 तेस्ट है आपको बजाबतु के सारे मटीरल का पीडियाइक मिलेगा आपकी लाइव क्लासे में डाउट सॉल होगा लाइव क्लास होगी मंडे से बैक शुरू हो रहे हैं वीडी नीट आपका कोर्स है नाइम एम क्लासे लाइव यह प्लीज जॉइन कर लो विवेक सर्वाली क्लास बिल्कुल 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 बिश्मत करना राइट यह देखिए पूरा बैच होगा रोज पिजिक किनिस्ट्री का स्केजिल होगा शुरू कर दे हम आपका क्ला सब्सक्राइब थायों का and please take the oczywiście सब्सक्राइब गैप सबस्क्राइब द्यूर्य फार्ट सो यह दौ यह कोन विए लिजी एप सब्सक्राइब देख जूदाएस seconds एक कर सब्सक्राइब डट बूड़ schedule, video पूरा मिल गया है इसका and go get the class right by now कर लीजे कहां पर जाना है आपको पता ही है यहां पर right बाइ फुल कॉर्स, automatically code लग जाएगा, बीबी, नीट bye guys, see you in the next class bye guys